असलाम अलेकुम आप देख रहे हैं देशी टीवी यूएसे और मैं हूँ शाहिष सजली नज़र आते हैं सबसे पहले हेडलाइन्स पर दुनिया भर में कुरोना की वबा, कुरोना वैक्सीन से मतलिक अमरीका और चीन के बड़े दावे अमरीकी सरा डॉनल्ड ट्रॉम कहते हैं चन हफ्तों में कुरोना वैक्सीन दस्याब होगी चीन का नवंबर तक कुरोना वैक्सीन फराहम करने का अईलान इंडोनेशिया में कुरोना की वबा, कुरोना से बचने के लिए जहरे पर मास्त ना पहनने पर अनोखी सजा मास्त ना पहनने वाले शक्स को कुरोना से मरने वाले अफराद के लिए कबरुसान में कबरें खोता होंगी फूर सीज पाकिस्ताने जिए ह्कुमत पाकिस्तान का रोशन डिजुटल अकाउंट प्रोडम, अमरीका में पाकिस्तानी सिफार्ध खाने के ज payroll के जिरे एत्माम, वेबिनार का इनिकाल, पाकिस्तानी सफीर, डौक्टर नसत मजीध खान, गवर्नर स्टेट बैंक आफ पाकिस्तान डॉक्टर रजा बाकर समेद पाकिस्तानी सिफारतकारों का वेबिनार से खताब अमरीकी दारों को मफरूर चीनी हैकर्स की तलाश अमरीका के डिपार्टमेंट आफ जेस्टिस ने फर्द जुर्म आयत कर दी वेनिस पर फास्फेन गैस की मौझूदगी से जिन्दगी के असार मिल गए फास्फेन गैस की मौझूदगी के सबूत मिले हैं अब खबरें तफसील के साथ दुनिया भर में क्रोना वाइरस की वाबा दुनिया भर के मालिक का करोना वैक्सीन पर जोर है अमरीका के सदर डॉनलर्ड ट्रम्प ने करोना वैक्सीन से मुटालिक एक एहम ऐलान किया है अमरीका में करोना वाइरस की वैक्सीन एक महीने के अंदर दस्याब हो सकती है अमरीकी सेरा डॉलर्ड ट्रॉम्प ने कहा कि हम वैक्सीन हासिल करने के बहुत करीब है चन हफ़तों में वैक्सीन मिल सकती है अमरीकी सेरा डॉलर्ड ट्रॉम्प इससे पहले भी अपनी एलेक्शन कैमपेन में कुरोना वैक्सीन के मुतालिक अवाम को बड़ी खुशखबरियां सुना चुके हैं इससे पहले अमरीकी सेरा डॉलनर्ड ट्रॉम्प ना इलान किया था कि कुरोना वैक्सीन अमरीका के सतरात इंतिखबास से पहले दस्याब होगी वो वाम को कुरोना वैक्सीन का तुफा देंगे पाकिस्तानी अलसो लेकिन इसके मेजर यूजर जो हैं वो हमारे ओवर्सी पाकिस्तानी है और उसमें प्राइम मिनिस्टर ने बारहा ये बात की है कि ही वोड लाइक तो इंवाल एनिञे अवर्सी पाकिस्तानी थिन पाकिस्तानी है इस वेबिनार में शिरकत की पाकिसान की सफीर डौक्टर असद मजीद ने कहा रोशन डिजिटल अकाउंट प्रोग्राम पाकिस्तान की कौमी तरक्की में एहम किरदार अदा करने वाले ओवर सीज पाकिस्तानी को मौसर और असान बैंकिंग सर्विसिस की फरामी को यकीनी बन की फरामी हुकूमत या पाकिस्तान का इंतहाई एहम और बड़ा एकदाम है। स्टेट बैंक आफ पाकिस्तान के गवर्नर रजा बाकर ने रॉशन डिजिडल अकाउंट प्रोग्राम पर रॉशनी डाली। अकाउंट की तफसिलात पर बात की। इंडोनेशिया में करोना वायरिस की वबा। इंडोनेशिया के सूबे जावा में मास ना पहनने पर कबरुस्तान में कबर खोदने की सजा दी गई। अगर मास ना पहना तो उसे बतौर सजा के तौर पर ये काम करना होगा। अमरीका के डेपार्टमेंट ओफ जस्टिस ने चीन से तालुक रखने वाले हैकर्स पर फरदे जर्म आयत कर दी है चीनी हैकर्स मफरूर हैं अमरीके हुकाम को इन चीनी हैकर्स की तलाश है अमरीक एककाम का गयणा है कि इन चीनी शहरीओं पर अमरीका समयेट दीगर माली की सौ कमपनियों को हैकिंग का निशाना बनाने काल जाम है ये चीनी हैकर्स अमेरिकन और दीगर माली की कमपनी सोशल मीडिया आकाउंट्स, विडियो गीइंस कमपनी को 습 सैना बनाते हैं अमरीका के Department of Justice के Attorney Michael Sharon ने मेडिया से गुफ्तुगू में बताया, पांक चीनी हैकर्स का एक गुरूप है, ये गुरूप मुक्तलिफ कारुबारीदारों को निशाना बनाता है, अमरीके काम को इनकी तलाश है, चीनी हैकर्स मुक्तलिफ कमपनीज को निशाना बनाते हैं, उनका डेटा चोरी करके चीन को पहुचाते हैं. साइंस जानों ने इंकिशाफ किया है कि निजाम शमसी के दूसरे सयारे वैनिस पर फास्फेन गैस की मौजूदगी के सबूत मिले हैं माइरीन ने इंकिशाफ किया है कि फास्फेन गैस सयारे वैनिस पर जिन्दगी के असार मिले हैं माइरीन का गैना इस گईस का तालोग जमीन पर मवजूद जानदारों से है इस गैस की मवजूद की बाद इंकिशाफ किया गया है कि वैनस पर जिंदगी के असार मौझूद है सेयारा वैनस जिनदा जानदारों के लिए गैर मौजू करा दिया जयता रहा लेकिन अब इसके गहरे बातलों में फॉस्फोरोस के आसार मिले हैं, जो जिंदगी के अलामत हैं. ये थी आज की एहम खबरें, खबरों का मजीद अहवाल जानने के लिए देखते रहें, देश्टे टीवी यूएसे.